Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एजुकेशन अपडेट लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आप लोग के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था कि स्टैंडर्ड फर्स्ट से लेकर स्टैंडर्ड एट तक के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रमोट कर दिया जाएगा। ऐसा मैंने एक वीडियो बनाया था और ये जो चीज़ है ये मैं नहीं बोल रहा था, ये बोल रहे थे हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है वर्षा गायकवाड़ मैडम, उन्होंने अपने ट्वीट करके बोला था एंड ऑफिशियली भी जाहिर किया गया था, news पे भी आया था कि जो स्टैंडर्ड फर्स्ट के स्टूडेंट्स है और स्टैंडर्ड एट तक के जो स्टूडेंट्स है उनको बिना किसी एग्जाम दिए उनको नेक्स्ट स्टैंडर्ड में भेज दिया जाएगा, पास कर दिया जाएगा, प्रमोट कर दिया जाएगा। तो सेम इसी प्रकार का खबर दोस्तों आ चुका है 9th standard के लिए एंड 11th standard के स्टूडेंट्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को जो इंतजार था कि यार 9th standard student और 11th के स्टूडेंट्स का क्या होगा, तो उनके लिए भी खबर खबर जो है जाहिर कर दिया गया है हमारी वर्षा गायकवाड़ मैडम की ऑफिशियली की तरफ से जाहिर कर दिया गया। एंड ये तो हमें एक दिन पहले ही पता चल गया था, लेकिन हम ऑफिशियल तरीके से हम वेट कर रहे थे कि अब हम कब आपको बनाएंगे। हमें कल शाम को ही पता चल गया था एंड उन्होंने कल रात को ही ट्वीट भी कर दिया। हम कल बनाने वाले थे वीडियो, बट कंफर्म होने के बाद ही हम चाहते थे कि सब बच्चों को बताएं। तो यहाँ पे मैं लेकर आ गया हूँ वही खबर और यहाँ पे उन्होंने ऑफिशियल ट्वीट क्या किया है ये भी मैं आपको रीड करके बताऊंगा और आपको स्क्रीन पे भी यहाँ पे दिखेगा कि उन्होंने कहा है, अपने ऑफिशियल ट्वीट करके कहा है, announcement in the wake of the current COVID-19 situation, all state board students of class 9th and class 11th will be promoted to the next class without any examination. ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज क्लियर हो गया होगा कि जो भी बच्चा यहाँ पे 9th का है या फिर जो बच्चा 11th का है जो हमारे वीडियो देख रहा है, उनको ये चीज क्लियर हो गया होगा कि उनको अगले स्टैंडर्ड में, यानी 9th का बच्चा 10th में चले जाएगा, 11th का बच्चा 12th में चले जाएगा और उनको कोई भी एग्जाम देने की जरूरत नहीं होगी, ऐसा हमारे ऑफिशियल्स द्वारा कह दिया गया है। अब वो आपके स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह से आपको प्रमोट कर रहे हैं, कि छोटा मोटा बेसिक एग्जाम करवा रहे हैं या फिर नहीं करवा रहे हैं। It is totally dependent upon your school which in which you are learning. ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये आपको खबर क्लियर हो गया होगा। लेकिन इसका मतलब है क्या, खुश हो जाओ कि यार 9th के बदले अभी 10th में मिल जाएगा एडमिशन, 11th के बच्चे 12th में चले जाएंगे, खुश हो जाओ। लेकिन खुश होने वाली की बात बिल्कुल सही है कि आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो स्टैंडर्ड 9th होता है और जो स्टैंडर्ड 11th होता है, it is called as the base of the board examination. अगर आपका 9th का बेस स्ट्रांग नहीं है तो आप 10th में चले जाओगे तो उस हद तक परफॉर्मेंस नहीं कर पाओगे। अगर आप 11th में आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं की तो आप 12th में जब जाओगे तो उस हद तक अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाओगे। That's why I am making this video. ये वीडियो मैं बनाने का अपडेट तो मैं देता ही हूँ दोस्तों, जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट जब खबर आती है तो मैं आपको देता ही हूँ। लेकिन मेरा ये वीडियो बनाने का एक और मकसद ये है कि आपको मैं बताऊँ कि दोस्तों कि आप भले ही 9th में आपको टेंथ में भेज दिया जाएगा, लेकिन आपको अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट जरूर से करना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप पढ़ोगे पूरा सिलेबस आपने क्लियर करके रखा हुआ है, कंसेप्चुअल नॉलेज यहां से क्लियर करके रखा हुआ है, तो जब आप टेंथ में जब जाओगे, ऑलमोस्ट अभी तो चले गए टेंथ में, तो जब टेंथ में पढ़ाई जब शुरुआत करोगे तो आपका बेस ऑलरेडी क्लियर रहेगा। और वही कुछ लोग होंगे ऐसे, अरे यार हमको तो प्रमोट कर दिया, हमको तो पास कर दिया, हमको अभी पढ़ाई लिखाई नहीं करना है, वो सब पढ़ाई लिखाई छोड़ देंगे। आने वाले तीन चार महीना जो है पूरा वैकेशन चलने वाला है, अप्रैल में आराम करेंगे एंड कुछ पढ़ाई नहीं करेंगे, तो पूरा जो कंसेप्चुअल नॉलेज है वो हो जाएगा शून्य, जीरो हो जाएगा दोस्तों, एंड कुछ नहीं कर पाएंगे आगे। वो टेंथ में जब जाएंगे तो उनको जो मैथ्स पढ़ाया जाएगा, साइंस पढ़ाया जाएगा, तो वो इतना हार्ड लगेगा उनको कि यार बोलोगे कि यार ये कैसे आ गया, ये समझ में नहीं आ रहा है। इसलिए मैं हमेशा बोल रहा हूँ, चाहे वो बच्चा इलेवंथ का क्यों ना हो, eleventh is called as the base of the twelfth. Board exam दोगे अगले साल ना ट्वेल्थ में, तो उसके लिए बेस स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो इलेवंथ में जितना हो सके उतना अच्छे से पढ़ लो, भले कोई एग्जाम नहीं हो रहा लेकिन खुद के लिए पढ़ो, अपने नॉलेज को गेन करने के लिए पढ़ो। तो मैं both nine students and eleven students के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करो। अभी भी ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि एग्जाम्स नहीं है तो आप टेंशन खत्म हो गया, एग्जाम्स नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन आप खुद के लिए पढ़ो, खुद का बेस क्लियर करने के लिए पढ़ो, खुद का कंसेप्ट क्लियर करने के लिए पढ़ो, और इतना अच्छा पढ़ लो कि जब आप अगले स्टैंडर्ड में जब जाओगे, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन जब होंगे, तो यार आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि आपके कंसेप्ट पहले से ही क्लियर होंगे और आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है। और उसी चीज़ के लिए हम आपके लिए मेहनत अभी भी कर रहे हैं, भले ही एग्जाम्स नहीं हो रहे फिर भी हम आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियोस बना रहे हैं। आपको पता है नाइन्थ के हमने तो सिलेबस कंप्लीट कर दिया, लेकिन इलेवंथ के वीडियोस अभी भी आ रहे हैं। नाइन्थ के भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रैक्टिस के क्वेश्चन हम डालने वाले हैं, तो आप बस बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहिएगा। जो भी वीडियोस चाहिए आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट सेक्शन पे आप जाओगे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है। तो इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो मैं समाप्त करता हूं। बस अपडेट देना था और कुछ इंपॉर्टेंट बातें शेयर करने से आपसे, that's why I was making this video. And उम्मीद करता हूं कि जो हमारा मैसेज था वो आप तक पहुंच गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, जल्द लेकर आऊंगा और भी ऐसे ही एजुकेशनल अपडेट्स और ऐसे ही वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स लोग को ये अपडेट पहुंचा देना, शेयर कर देना इस वीडियो को। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.